Hello everyone, welcome है shubh nursing classess। तो आज की क्लास में हम डिस्कस करने वाले हैं epilepsy होता क्या है। तो epilepsy जैसा कि आप जानते हैं, तो epilepsy हम मेडिकल टर्म में बोलते हैं। अगर आप नॉर्मल भाषा में बोलें तो इसे मिर्गी भी बोलते हैं। तो मिर्गी आज के समय में बहुत ही कॉमन बीमारी हो गई है और इसके बारे में जानकारी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि मिर्गी को लेके कई मिथ्स हैं, कई अंधविश्वास हैं कि मिर्गी आ, मतलब किसी देवी का भूत है या फिर किसी देवी की आ, उसके ऊपर प्रभाव है, मतलब ये सारी अंधविश्वास लेके चला जाता है epilepsy को लेकर। लेकिन ऐसा नहीं है। epilepsy एक मेडिकल कंडीशन है, एक हमारे बोल सकते हैं कि हमारे बॉडी में होने वाली एबनॉर्मलिटीज़ है। ब्रेन में एबनॉर्मलिटी होने के कारण epilepsy या फिर झटके या फिर मिर्गी आती है। तो आइए आज हम जानते हैं कि epilepsy है क्या या फिर मिर्गी है क्या। तो फर्स्टली तो देखते हैं, epilepsy is a long term chronic disease that cause repeated seizure due to abnormal electrical signals produced by damage brain cell. A burst of uncontrolled electrical activity within brain cell cause a seizure. अब epilepsy क्या कंडीशन है या फिर मिर्गी कौन सी कंडीशन है? तो फर्स्टली तो ये लॉन्ग टर्म कंडीशन है, मतलब लंबे समय से रहने वाली डिसीज़ है या फिर लंबे समय तक रहने वाली प्रॉब्लम है। तो epilepsy में होता क्या है, इसमें जो कारण होता है, मतलब कई बार देखने को मिलता है बार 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 seizures आते हैं, मतलब बार बार झटके आते हैं। और झटके आने का कारण सिर्फ और सिर्फ ये होता है कि उसमें जो हमारे एक तरह से बोला जाए तो इलेक्ट्रिक शॉक भी हम बोल सकते हैं। जिस तरह से अगर वायर लूज़ हो जाते हैं तो हमारे इलेक्ट्रिक शॉक देखने को मिलते हैं, ठीक उसी तरह से अगर ब्रेन की जो सेल्स होती हैं वो डैमेज हो जाती हैं, मतलब जो हमारा ब्रेन होता है अगर उसकी सेल डैमेज हो जाती है, इस कारण से हमें यहाँ पर इलेक्ट्रिक शॉक देखने को मिलता है। तो इससे होता क्या है, जो हम बोल सकते हैं कि बार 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 seizures आते हैं या फिर epilepsy की कंडीशन देखने को मिलती है। और seizure जैसे कि झटके झटके आने के कारण भी हमें मिर्गी देखने को मिलती है। तो अब आप तो ये समझ गए होंगे कि मिर्गी या फिर epilepsy कौन सी कंडीशन है कि जो ब्रेन है, ब्रेन की सेल्स जो होती है वो डैमेज हो जाती हैं। तो इस कारण से जो इलेक्ट्रिक शॉक है या फिर जो इलेक्ट्रिक सिग्नल्स हैं वो प्रोड्यूस होते हैं, तो इसे ही हमने epilepsy बोला है। अब हम बात करते हैं यहाँ पर कि इसके कारण क्या-क्या होते हैं, किन-किन कारणों से epilepsy की कंडीशन देखने को मिलती है, किन-किन कारणों से यहाँ पर मिर्गी जैसी समस्या देखने को मिलती है। फर्स्टली तो हम देख लेते हैं जेनेटिक, ये अनुवांशिक भी होता है। अगर किसी को फैमिली मेम्बर्स में epilepsy जैसी कंडीशन है, epilepsy जैसी प्रॉब्लम है, मिर्गी आते हैं, तो उस, उस कंडीशन में भी उनके बच्चों को या फिर उनकी नेक्स्ट जनरेशन को ये समस्या देखने को मिल सकती है।
हेड इंजरी, अगर कोई सर में इंजरी हुई है या फिर सर में कोई चोट आई है तो उस कारण से भी, एक्सीडेंट के दौरान अगर चोट आई है तो उस कारण से भी वहाँ की ब्रेन की जो सेल्स हैं वो डैमेज हो जाती हैं, इस कारण से भी epilepsy कंडीशन देखने को मिलती है। हाई फीवर, अगर हाई फीवर आता है तो इस कारण से भी हमारे जो ब्रेन है वहाँ तक फीवर पहुँच जाता है और ब्रेन में फीवर होने के कारण भी यहाँ पर सेल्स में प्रॉब्लम हो जाती है, तो ब्रेन ब्रेन में डिस्टर्बेंस हो जाता है, तो हाई फीवर भी कारण होता है। ब्रेन इन्फेक्शन, अगर ब्रेन में मस्तिष्क में किसी भी तरह का इन्फेक्शन है, अब वो इन्फेक्शन कोई भी किसी भी तरह का हो सकता है, तो अगर इन्फेक्शन है तो इस कारण से भी epilepsy या फिर मिर्गी देखने को मिलता है। इम्यून डिसऑर्डर, अब इम्यून डिसऑर्डर की बात कर लेते हैं, कोई प्रतिरोधक या फिर जो हमारी इम्यून इम्यूनिटी से रिलेटेड कोई डिसऑर्डर है तो ये भी कारण होता है epilepsy होने का। इसके अलावा मेटाबॉलिक डिसऑर्डर, मेटाबॉलिक डिसऑर्डर का मतलब क्या होता है, जैसे कि हमारे जो मेटाबॉलिज्म होता है, पाचन क्रिया जो होती है या फिर जिससे मेटाबॉलिज्म होता है, अगर कोई मेटाबॉलिक डिसऑर्डर है तो मेटाबॉलिक डिसऑर्डर होने के कारण भी साथ ब्रेन समस्याएं हो जाती हैं। इसके अलावा brain condition and brain ves brain vessel abnormalities, अगर हमारे ब्रेन की कंडीशन या फिर ब्रेन वेसल्स है वो उनमें एबनॉर्मलिटीज़ देखने को मिल रही है या फिर उनमें कोई प्रॉब्लम है तब भी epilepsy मतलब का कारण बन सकता है। हाइपोक्सिया, अगर ब्रेन में प्रॉपर ऑक्सीजन की सप्लाई नहीं हो रही है, ऑक्सीजन की सप्लाई नहीं होगी तो वहाँ पर नेक्रोसिस जैसी समस्या हो सकती है, स्ट्रोक हो सकता है, वहाँ प्रॉपर ब्लड सप्लाई नहीं होगी तो ये भी कारण हो सकता है epilepsy होने का। अब इसके अलावा ये तो हमारे कॉमन कारण हो जाते हैं, और इसके अलावा जनरल कारण क्या हो सकते हैं, लाइक स्ट्रेस, ज़्यादा स्ट्रेस लेने से भी ये देखने को मिल सकती है। और sleeping issue such as not sleeping well, अगर प्रॉपर नींद नहीं हो रही है, प्रॉपर यहाँ पर स्लीप नहीं ले रहे हैं तो ये भी कारण हो सकता है मिर्गी आने का। अल्कोहल यूज़, बहुत ज़्यादा अल्कोहल का यूज़ हो रहा है, बहुत ज़्यादा शराब का सेवन किया जा रहा है तो इससे भी हमारे जो ब्रेन है वो ब्रेन की जो टिश्यूज़ होते हैं वो डैमेज हो जाते हैं। इसके अलावा hormonal changes, menstrual hormonal changes अगर ये सारी देखने को मिलते हैं तो इस कारण से भी समस्याएं देखने को मिल सकती, इलनेस, फीवर। इसके अलावा नॉट ईटिंग हेल्दी या फिर बैलेंस मील, अगर आप प्रॉपर बैलेंस मतलब प्रॉपर मील नहीं ले रहे हैं, प्रॉपर आप खाने का सेवन नहीं करते हैं, प्रॉपर हेल्दी फूड का यूज़ नहीं करते हैं, हेल्दी फूड नहीं खाते हैं, तो ये भी कारण हो सकता है आपके epilepsy होने का। इसके अलावा स्किपिंग मील्स, आप मील्स को आप स्किप कर रहे हैं, मान लो अगर आप नाश्ता नहीं कर रहे हैं, डायरेक्ट आप ब्रेक मतलब ब्रेकफास्ट को छोड़कर आप डायरेक्ट यहाँ पर लंच कर रहे हैं, तो मतलब एक तरह से आप मील को स्किप कर रहे हैं, तो ये भी कारण होता है epilepsy होने का। या फिर आपने सिर्फ ब्रेकफास्ट कर लिया और डायरेक्ट आप डिनर कर रहे हैं, तो इससे भी कई समस्याएं, epilepsy जैसी कई समस्याएं यहाँ पर जन्म ले लेती है। तो ये तो हमारे epilepsy के कारण हो जाते हैं कि epilepsy किन किन कारणों से हमें देखने को मिलती है। अब हम देखते हैं कि मिर्गी या फिर epilepsy में सिम्टम्स मतलब लक्षण क्या-क्या देखने को मिलते हैं।
अब हम बात कर लेते हैं लक्षण की। तो लक्षण फर्स्ट ही तो हम देखते हैं यहाँ पर, अगर आपने कभी देखा हो जिसको मिर्गी होती हो या फिर झटके आते हैं तो आप देख सकते हैं कि उसको किस तरह से झटके आते हैं। आ, मतलब जो भी पेशेंट है, जो भी पर्सन है, उसको झटके आते आते उसके हाथ पैर अकड़ने लगते हैं और उसके मतलब वो अपने कंट्रोल में नहीं होता है और वो ज़मीन में गिर भी जाता है। तो फर्स्टली हम देखते हैं टेम्परेरी लॉस ऑफ अवेयरनेस और कॉन्शियसनेस। टेम्परेरी लॉस मतलब कुछ समय के लिए जो उसका कॉन्शियसनेस है या फिर अवेयरनेस है वो क्या हो जाती है, लॉस हो जाती है। टेम्परेरी लॉस मतलब कुछ समय के लिए जो उसका कॉन्शियसनेस है, मतलब वो उसे कुछ भी याद नहीं रहता है, तो उसका कॉन्शियसनेस ही क्या हो जाता है, टेम्परेरी लॉस हो जाता है। इसके अलावा अनकंट्रोल्ड मसल्स मूवमेंट, आप देखते होंगे कि अनकंट्रोल्ड मसल मूवमेंट की बात कर लेते हैं, जब उसे झटके आते हैं तो उसके हाथ पर मुड़ने लगते हैं। हाथ पर मुड़ने के अलावा उसको बहुत ज़्यादा झटके भी आते हैं, मतलब बहुत ज़्यादा मतलब कांपने लगता है। तो इसमें क्या होता है कि जो मसल्स कंट्रोल है उसके कंट्रोल में नहीं होता है, तभी वो उसके हाथ पैर क्या होने लगते हैं, अकड़ने लगते हैं। देखा होगा मसल्स हम जर्किंग बोलते हैं या फिर फिट्स भी बोल सकते हैं, लॉस ऑफ मसल टोन देखने को मिलता है, ये सिम्टम्स हो जाते हैं। इसके अलावा हम देखते हैं यहाँ पर ब्लैक स्टेयर और स्टेयरिंग इनटू स्पेस लुक। इसके अलावा आपको देखने को मिलेगा जो स्टे स्टेयरिंग इनटू स्पेस देखने को मिलेगा। अब जैसे कि हमने यहाँ पर देखा ब्लैक स्टेयर फिर स्टेयरिंग इनटू स्पेस, मतलब या तो वो आ, आसमान की तरफ, अंतरिक्ष की तरफ देखेगा, घूरेगा, मतलब यहाँ पर आपको एकदम एक नज़र वो घूरता ही रहेगा, मतलब कि बिना किसी रीज़न के वो किसी भी चीज़ को घूरने लगेगा। तो ये भी एक सिम्टम्स हो जाते हैं। Change in hearing, vision, taste, smell, feeling of numbness और टिंगलिंग। इसके अलावा जो उसका हियरिंग है वो भी चेंज होगा, विज़न भी चेंज होगा, टेस्ट में भी इसको चेंजेस देखने को मिलेंगे, स्मेल में भी चेंजेस देखने को मिलेगा। मतलब बोल सकते हैं कि जो हमारे सेंसिटिव ऑर्गन है या फिर वो हाँ सेंसिटिव ऑर्गन जो ज्ञानेंद्रिय है उनमें इफेक्ट पड़ता है। तो हमें यहाँ पे जो उसमें चेंजेस देखने को मिलेंगे उसमें भी प्रॉब्लम्स देखने को मिल सकती है। इसके अलावा प्रॉब्लम टॉकिंग और अंडरस्टैंडिंग, उसे बोलने में भी समस्या होगी और किसी भी चीज़ को समझने में भी प्रॉब्लम होगी, तो इसके सिम्टम्स हो जाते हैं। और इसके अलावा जो अदर सिम्टम है यहाँ पर इंक्लूडिंग फियर, उसे डर भी बना रहेगा, मतलब उसे डर भी रहेगा, एनजाइटी भी देखने को मिलेगी। इसके अलावा टेम्परेरी कन्फ्यूज़न होगा, मतलब कुछ समय के लिए उसे कन्फ्यूज़न रहेगा। स्लो थिंकिंग, जो उसकी थिंकिंग है, जो सोचने की क्षमता है बहुत ज़्यादा स्लो होगी। Problem with talking and understanding, जैसा कि हमने देखा बोलने और उसको समझने में उसे प्रॉब्लम होगी। तो यहाँ पर हम देख लेते हैं ये हमारे हो जाते हैं। और इसके अलावा जो अदर सिम्टम है, अपसेट स्टोमक, उसका जो जो अपसेट स्टोमक रहेगा, मतलब पेट से भी रिलेटेड वहाँ पर समस्याएं देखने को मिलेंगी। Waves of heat and cold, goose bumps जैसी प्रॉब्लम देखने को मिल सकती है। लिप स्मैशिंग या फिर च्युइंग मोशन या फिर रबिंग हैंड्स, फिंगर मोशन, कुछ इस तरह के सिम्टम्स भी देखने को मिलेंगे। या फिर वो लिप्स को बार बार हिलाएगा च्विंग करेगा बेवजह आ, मतलब बिना किसी कारण से आ, जो जो च्विंग करना मतलब ऑटोमेटिक च्विंग करेगा। इसके अलावा रबिंग हैंड्स, बार बार को हैंड्स को रब करेगा, फिंगर मोशंस करेंगे। तो ये कुछ सिम्टम्स हो जाते हैं जिससे झटके आते हैं या फिर epilepsy वाले पेशेंट को। इसके अलावा जो उसकी हार्ट रेट रहेगी फास्टर रहेगी और ब्रीथिंग भी उसकी फास्ट देखने को मिलेगी। ये कुछ सिम्टम्स हो जाते हैं, ये कॉमन सिम्टम्स के अंदर आते हैं। तो epilepsy जो पेशेंट होता है उसमें हमें ये लक्षण देखने को मिलते हैं। अब हम नेक्स्ट देखेंगे कि अगर कुछ ऐसी समस्याएं देखने को मिलती हैं, कारण या फिर कुछ ऐसे सिम्टम्स देखने को मिलते हैं, तो हम डायग्नोसिस क्या क्या करवा सकते हैं। डायग्नोसिस मतलब पता कैसे लगाएंगे कि फाइनली इसे epilepsy है या नहीं है, क्योंकि जब हम लक्षण देखते हैं तो लक्षण से पता लगाते हैं कि इसे प्रॉब्लम क्या हो सकती है, तो उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर टेस्ट किए जाते हैं। तो फर्स्टली तो यहाँ पर कंप्लीट ब्लड काउंट है, ये बहुत ही कॉमन टेस्ट है, ये हर बीमारियों में टेस्ट किया जाता है। इससे क्या जो हमारे सीबीसी है, कंप्लीट ब्लड काउंट है, इसमें जो हमारे ब्लड सेल्स है उसे डिटरमाइन किया जाता है। सारे ब्लड सेल्स जो होते हैं आरबीसी, प्लेटलेट्स, डब्ल्यूबीसी, सभी का यहाँ पर पता लगाया जा सकता है। तो इससे पता चलता है कि इन्फेक्शन चेक किया जाता है कि जो लक्षण है या फिर इस मतलब किस कारण से ये लक्षण देखने को मिल रहे हैं, तो डिटरमाइन करने के लिए हम कंप्लीट ब्लड काउंट करते हैं। न्यूरोलॉजिकल एग्जामिनेशन, न्यूरोलॉजिकल एग्जामिनेशन भी होता है। इसमें क्या करते हैं, जो स्किल है बोल सकते हैं कि epilepsy किस टाइप की epilepsy है, क्योंकि epilepsy भी आ, कई तरह की होती है। तो epilepsy किस टाइप का epilepsy है, तो इसका इसलिए न्यूरोलॉजिकल एग्जामिनेशन करेंगे। इसमें मोटर, मेंटल फंक्शन को डिटरमाइन करते हैं। इसके अलावा देखते हैं ईईजी, इलेक्ट्रो, यहाँ पर देखते हैं इलेक्ट्रो एनसेफेलोग्राम। तो इलेक्ट्रो एनसेफेलोग्राम में यहाँ पर से जो इलेक्ट्रिक एक्टिविटी है, जो ब्रेन की एक्टिविटी है, लाइक जैसे हम ईसीजी करते हैं तो उसमें हार्ट की जो एक्टिविटी है उसे हम रिकॉर्ड करते हैं। और ईईजी में क्या होता है, जो हमारे ब्रेन की इलेक्ट्रिसिटी, जो इलेक्ट्रिकल जो एक्टिविटी है उसे डिटरमाइन करते हैं या फिर उसे रिकॉर्ड करते हैं, उससे पता लगाया जाता है कि प्रॉब्लम कहाँ पर आ रही है, तो उसे रिकॉर्ड करते हैं, ईईजी हम इसे बोलेंगे। इसके अलावा neuro psychological examination, neuro psychological examination से हम पता लगाते हैं assess of thinking, memory and speech skill. तो न्यूरोलॉजिक जो हमारे न्यूरो साइकोलॉजिकल एग्जामिनेशन के हेल्प से उसकी थिंकिंग की, उसकी सोचने की क्षमता क्या है, मेमोरी उसे कन्फ्यूज़न है या नहीं है, मेमोरी लॉस है या नहीं है। इसके अलावा स्पीच स्किल भी देखा जाता है, जैसे कि हमने देखा सिम्टम्स में कि उसको स्पीच में भी प्रॉब्लम होगी, कन्फ्यूज़न भी क्रिएट होगा, तो न्यूरोलॉजिकल न्यूरोसाइकोलॉजिकल एग्जामिनेशन से उसका स्किल, थिंकिंग, ये सारी चीज़ें का पता लगाया जाता है।
इसके अलावा सीटी स्कैन। अब सीटी स्कैन को हम अगर ब्रेन में किस तरह की एबनॉर्मलिटीज़ है तो सीटी स्कैन से डिटरमाइन कर पाएंगे कि उसे जो भी प्रॉब्लम है या फिर ब्रेन में डैमेज है या फिर कोई सेल्स डैमेज है, तो यहाँ पर सेल्स डैमेज है तो इस कारण से पता लगेगा कि इसका एक्चुअल कारण पता चल जाएगा कि ये झटके क्यों आ रहे हैं, epilepsy उसे किस कारण से हो रही है। तो सीटी स्कैन से ब्रेन को जो भी सेल्स हैं तो जो भी एबनॉर्मलिटीज़ है उसे चेक करते हैं। इसके अलावा फंक्शनल एमआरआई, तो एमआरआई भी सीटी स्कैन की तरह है, लेकिन एमआरआई को एग्जामिन वही सेम होगा कि ब्रेन की एक्टिविटीज़ को देखने के लिए उसकी प्रॉपर इमेजेस आ जाती है, प्रॉपर एक्चुअल एरिया पता चल जाता है कि प्रॉब्लम कहाँ पर है। सेम पीईटी में भी होता है, यहाँ पर हम बोलते हैं पॉजिट्रॉन एमिशन टोमोग्राफी, इसमें भी ब्रेन को ही असेस किया जाता है जिस तरह से एमआरआई या फिर सीटी स्कैन करते हैं। इसमें observe the oxygen utility by the brain, यहाँ पर ऑक्सीजन की यूटिलिटी का कंफर्मेशन किया जाता है, ऑक्सीजन सप्लाई हो रही है या नहीं हो रही है, तो यहाँ पर ऑक्सीजन की यूटिलिटी को चेक किया जाता है। नेक्स्ट हम देखते हैं एस पी ई सी टी। अब यहाँ पर single photon emission computer tomography, तो ये भी सेम सिचुएशन हो जाती है तो सीटी स्कैन या फिर एमआरआई के जैसे ही, लेकिन इसमें क्या करते हैं, small amount of radioactive materials in is injected into the brain to assess blood flow. तो इसके हेल्प से जो ब्रेन में जो ब्लड फ्लो है, ब्लड फ्लो का पता लगाया जाता है, जो एक छोटे अमाउंट में रेडियो एक्टिव मटेरियल्स को इंसर्ट किया जाता है, इंजेक्ट किया जाता है हमारे ब्रेन में, और इससे हमें पता लगाया जाता है कि इसका ब्लड फ्लो क्या है। तो ब्लड फ्लो का पता लगाया जाता है ब्रेन में ब्लड फ्लो प्रॉपर हो रहा है या नहीं हो रहा है, तो ये हम एस पी ई सी टी से पता करते हैं। इसके अलावा एम ई जी आ जाता है, मैग्नेटो एंसेफेलोग्राफी, तो इसमें हम measure the magnetic field produce by brain activity, इसमें हम मैग्नेटिव जो मैग्नेटिक फील्ड्स है उसका उसका पता लगाते हैं, ब्रेन की एक्टिविटीज़ का पता लगाते हैं। तो ये सारे जो हमारे इमेजिंग टेस्ट में ही आ जाते हैं। तो ब्लड फ्लो, ऑक्सीजन सप्लाई, जो सेल्स हैं ब्रेन की जो डैमेज हैं, तो इन सभी का पता लगाने के लिए हम ये सारी टेस्ट करते हैं या फिर ये सारी डायग्नोसिस करते हैं। फिजिकल एग्जामिनेशन भी होगा, फिजिकल एग्जामिनेशन में सारा एग्जामिनेशन होगा, उसका जेनेट, उसका पास्ट हिस्ट्री, प्रेजेंट हिस्ट्री, उसकी सारी चीज़ पता करेंगे कि उसके किसी फैमिली मेम्बर्स में तो नहीं था, तो उसका फिजिकल एग्जामिनेशन भी होगा। इसके अलावा हम देखते हैं ट्रीटमेंट, तो हमारा लास्ट आ जाता है ट्रीटमेंट। किस तो इसका ट्रीटमेंट क्या होता है। देखिए ट्रीटमेंट इसका है, आ, पहली बात तो ये कि आ, लोग किस तरह से ट्रीटमेंट करते हैं। कई लोग क्या करते हैं, अगर झटके आते हैं या फिर मिर्गी आती है तो उसे जूते सुखाते हैं या फिर पानी पिलाने लगते हैं, तो ये गलत तरीका है। सही तरीका ये है कि फर्स्टली तो झटके क्योंकि कुछ सेकंड के होते हैं, कुछ मिनट के होते हैं, उसे झटके आने दीजिए। जैसे ही झटके स्टॉप हो जाते हैं तो उसे एक पोजीशन में उसे लिटा दिया जाए और then उसकी कंडीशंस, उसकी सिचुएशन पूछी जाए, मतलब वो कॉन्शियस है या नहीं है। Then उसके बाद ही उसे पानी पिलाना है, क्योंकि कई लोग ऐसा आ, मतलब एक बोला ना कि अंधविश्वास में यहाँ पर ट्रीटमेंट करने लगते हैं। तो जैसा कि बताया कि ये एक बीमारी है तो इसकी बीमारी का ट्रीटमेंट भी है, यहाँ पर उसका जो ट्रीटमेंट होगा वो कंटिन्यू में मेडिसिन लेनी होती है। वो डिपेंड करता है किस टाइप की यहाँ पर Epilepsy या फिर किस टाइप की मिर्गी है। अब ट्रीटमेंट की बात कर ले तो मेडिकेशन, यहाँ पर मेडिसिन भी हैं, एंटी एपिलेप्टिक ड्रग्स दी जाती है। तो एंटी एपिलेप्टिक ड्रग्स कई तरह की देखने को मिलती हैं, डिपेंड करता है पेशेंट की कंडीशन पर किस कि पेशेंट को कौन सी यहाँ पर ड्रग्स यहाँ पर देनी होगी, क्योंकि चिल्ड्रंस में भी देखने को मिलता है, एडल्ट्स में भी देखने को मिलता है, बहुत ही कॉमन हो चुका है। तो most patient start with medication to reduce seizure frequency and intensity. तो ये जो हम एंटी एपिलेप्टिक जो भी ड्रग्स हैं seizures को रिड्यूस करने के लिए यूज़ किया जाता है। कॉमनली जो हमारी एंटी एपिलेप्टिक ड्रग्स हैं, जैसे कि यहाँ पर देखते हैं कार्बामाज़ेपाइन, वॉल्प्रोट एंड लैमोट्रिजिन, तो ये कॉमन जो मेडिसिन है इनका यूज़ किया जाता है। अब डोज की बात कर लेते हैं तो डोज डिपेंड करता है पेशेंट की एज, पेशेंट की कंडीशन पर कि किस डोज का यहाँ पर उसे ड्रग्स देना है या फिर किस एमजी की उसको ड्रग्स देनी होगी। और इसके अलावा जो मेडिसिन जो भी पेशेंट ले रहा है, अगर डॉक्टर ने बोला है इसे इतने टाइम पर लेना है या फिर इसे डेली लेना है, तो उस जो भी इंस्ट्रक्शन है, डॉक्टर के इंस्ट्रक्शन है, उसे फॉलो करते हुए डेली मेडिकेशन को लेना कंपलसरी है। अब देखते हैं यहाँ पर इसके अलावा सर्जरी है। अगर मेडिसिन से प्रॉपर ठीक नहीं हो रहा है, मेडिसिन अगर फेल हो रही है, मेडिसिन वर्क नहीं कर रही है, तो हमारे पास लास्ट ऑप्शन होता है सर्जरी। तो for cases where medication fail, surgery may be an option. अगर मेडिसिन फेल हो रही है, मेडिकेशन फेल हो रहा है, तो हमारे पास ऑप्शन होता है सर्जरी का। Brain surgery involve removing the portion of the brain causing seizure. तो जो ब्रेन सर्जरी है, ब्रेन सर्जरी हम क्यों करते हैं? तो ब्रेन सर्जरी मैं जैसे कि मान लो अगर कोई ब्रेन का जो भी कोई पार्ट है, वो कोई पोर्शन है जो डैमेज है, तो उस कारण से बार बार प्रॉब्लम देखने को मिल रही है, तो seizure से seizure से या फिर कहीं शॉक जैसी कंडीशन है या फिर क्लॉट जैसी कंडीशन है, तो इस कारण से भी मिर्गी जैसे प्रॉब्लम हो सकती है। तो सर्जरी के हेल्प से उसे उस क्लॉट्स को या फिर उस ब्रेन की जो इश्यूज़ हैं या फिर ऑब्स्ट्रक्शन है या फिर वहाँ पर सेल्स जो डैमेज है उन्हें क्या किया अलग कर दिया जाता है। मतलब सर्जरी के हेल्प से epilepsy का भी ट्रीटमेंट किया जा सकता है, लेकिन ये बहुत ही रेयर केसेस में देखने को मिलता है, क्योंकि ब्रेन का सर्जरी मतलब बहुत ही कम सजेस्ट करते हैं। तो यहाँ पर लास्ट ऑप्शन सर्जरी होता है।
अब हम यहाँ पर देख लेते हैं इसके अलावा अदर थेरेपीज़। अदर थेरेपीज़ में हमारी वेगस नर्व स्टिमुलेशन आ जाता है, सेल्फ केयर आ जाता है और इसके अलावा हम देखते हैं कीटोजेनिक डाइट। अब यहाँ पर हम देख लेते हैं अदर, जैसे कि हमने देखा कीटोजेनिक डाइट। तो कीटोजेनिक डाइट के अंदर क्या आता है, जैसे कि यहाँ पर high fat low carb diet, जो भी कार्बोहाइड्रेट होते हैं वो डाइट जो होती है वो लो होती है। इससे क्या होता है, can help reduce seizure in some children या फिर एडल्ट्स के लिए भी हेल्पफुल होता है। हाई फैट लेना है, हाई फैट के जो भी फूड होते हैं उन्हें लेना है और लो कार्बोहाइड्रेट वाले जो भी फूड होते हैं उन्हें यहाँ पर लेना है। जैसे कि ketogenic diet often refer to the keto diet is low carbohydrate and high fat eating plan. तो जो भी आप खा रहे हैं तो हाई फैट का यूज़ करना है और जो भी कार्बोहाइड्रेट होगा उसका लो कार्बोहाइड्रेट का यूज़ करना है। तो ये हमारे ट्रीटमेंट में आ जाते हैं, जो अदर ट्रीटमेंट के अंदर आ जाते हैं, सपोर्टेड ट्रीटमेंट के अंदर आते हैं। इसके अलावा सेल्फ केयर में देखते हैं taking medication to prescribe, getting adequate rest. Medication के साथ साथ प्रॉपर रेस्ट भी लेना है, स्ट्रेस नहीं लेना है, तो कुछ हमारे सेल्फ केयर हो जाती हैं। नेक्स्ट हमारी जो थेरेपी है वेगस नर्व स्टिमुलेशन। तो वेगस नर्व स्टिमुलेशन क्या होता है, an implant device stimulate the vagus nerve to reduce seizure. तो इसमें यहाँ पर आप कुछ देख रहे होंगे, जो डिवाइस है उसे इंसर्ट किया जाता है, वेगस नर्व में इंसर्ट किया जाता है। तो ये इंसर्ट करने के बाद ये अपना वर्क करता है और जो झटके जैसी प्रॉब्लम होती है तो इससे क्या करता है, रिड्यूस करता है। देखिए वेगस नर्व जो स्टिमुलेशन है, जैसे कि हम जानते हैं कि डिप्रेशन को दूर करने के लिए वेगस नर्व को स्टिमुलेट किया जाता है, लाइक क्लैपिंग करके, हाथ को ऊपर करके आ, उसे क्लैप करना, हाथों को ऊपर करके ताली बजाना, या फिर कान को पकड़ के ऊपर नीचे बैठना, जिसे हम उठक बैठक भी बोलते हैं, जो कि पहले पनिशमेंट में दिया जाता था, एक तरह से वेगस नर्व को स्टिमुलेट करते थे। तो वो एक तरह से मैनुअल तरीका है। लेकिन ये जो यहाँ पर अदर थेरेपीज़ में हम देख रहे हैं वेगस नर्व जो स्टिमुलेशन है, इसमें डिवाइस को इम्प्लांट किया जाता है वेगस नर्व को स्टिमुलेट करने के लिए, वो भी कब, epilepsy पेशेंट के लिए। क्योंकि अगर यहाँ पर वेगस नर्व को अगर हम स्टिमुलेट कर देते हैं या फिर इम्प्लांट कर देते हैं, मतलब यहाँ का आप देख सकते हैं बैटरी देखने को मिल रही है और यहाँ पर कुछ इस तरह से देखने को मिल रहा है, तो वो पूरी तरह से जनरेट कर रहा है या फिर उसे पूरी तरह से कंट्रोल कर रहा है। तो इसका जो मेन पर्पस होता है, इसका पर्पस होगा seizure को रिड्यूस करना। अगर हम मैनुअल की बात करें तो ये कुछ समय के लिए होता है, टेम्परेरी के लिए होता है, लाइक क्लैपिंग करना, कान को पकड़ के ऊपर नीचे मतलब बैठना, खड़े होना, ये भी एक वेगस नर्व स्टिमुलेशन करने का एक तरीका होता है, लेकिन वो एक मैनुअल तरीका हो जाता है। तो ये जो हमने जो epilepsy के पेशेंट को देखा, तो यहाँ पर वेगस नर्व स्टिमुलेशन में यहाँ पर हमने वेगस नर्व को स्टिमुलेट किया है, वो भी किसके हेल्प से, मतलब डिवाइस के हेल्प से इम्प्लांट करके इसे स्टिमुलेट किया है। तो आ, ये था आज का हमारा यहाँ पर देखा epilepsy के ट्रीटमेंट या फिर epilepsy की सर्जरी, कौन कौन सी यहाँ पर थेरेपीज दी जाती हैं।
तो इसके अलावा हम यहाँ पर देख सकते हैं अगर स्ट्रेस वाला पेशेंट है तो स्ट्रेस में हम वेगस नर्व स्टिमुलेशन को विदाउट इम्प्लांट के भी हमने जैसा कि बताया कि कुछ एक्सरसाइज होती हैं, कुछ एक्टिविटीज़ होती हैं जिससे वेगस नर्व को स्टिमुलेट किया जाता है, तो वो भी एक हमारे होम रेमेडीज़ में आ जाता है या फिर मैनुअल ट्रीटमेंट के अंदर आ जाता है। तो ये तो आज का हमारा टॉपिक था एपिलेप्सी से रिलेटेड। आई होप कि आपको सारी जानकारी यहाँ पर इस वीडियो के हेल्प से मिली होगी। So thank you so much for watching my videos. तो अगर आप इसी तरह की वीडियोस चाहते हैं तो एक बार कमेंट ज़रूर करिए। अगर आपको कहीं डाउट लगता है तो आप कमेंट करके यहाँ पर क्वेश्चन राइज कर सकते हैं।